मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2018 आ गया है लोकतंत्र का महासंग्राम। मध्य प्रदेश में क्या होंगे राजनीतिक समीकरण? क्या शिवराज बचा पाएंगे फिर से अपनी कुर्सी या कमलनाथ का चलेगा जादू? क्या है मतदाता का मूड? मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा क्षेत्र से सीधे आप पर जानने के लिए देखते रहिए चुनावी महादंगल, सिर्फ I N N twenty four पर Saleem rehman के साथ।
नमस्कार, मैं Saleem rehman, आप देख रहे हैं चुनावी महादंगल I N N twenty four news Madhya Pradesh 2018। Madhya Pradesh के सिवनी विधानसभा पे इस वक्त मैं मौजूद हूं और उस पार्टी के प्रत्याशी से बात करने के लिए मैं रूबरू होने जा रहा हूं जिसका डंका महानगरी मुंबई में बजता है, यानी शिवसेना, जो महाराष्ट्र पे विकास और रोज़गार की बात करती है, वही शिवसेना के प्रत्याशी। और आज सिवनी के अंदर चारों विधानसभा की आज भी बात की जाए तो I N N twenty four news के सर्वे के मुताबिक सिवनी विधानसभा पे किंग मेकर बनकर बैठ रहे हैं उमेश जैन मेरे साथ मौजूद हैं। उमेश जी, I N twenty four news में चुनावी महादंगल बहुत बहुत
जय श्री राम, सभी को जय श्री राम।
सर, जिस तरीके से मैंने कहा कि सर्वे के मुताबिक सिवनी विधानसभा की अगर बात की जाए तो एक किंग मेकर के किंग मेकर के रूप में आप सामने हैं, कैसे देखते हैं इस चुनाव को?
जी जी। इस चुनाव हम अपनी मेहनत से लड़ रहे हैं, ये दूसरे लोग बता सकते हैं कि हम किंग मेकर हैं कि नहीं। हालांकि ये सही है कि जो हमने मेहनत की है आज तक और वो सफल हो रही है हमारी, और हो सकता है कि ये चुनाव हम निकाल लेंगे, और मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है अपने आप में कि मैं चुनाव जीत रहा हूँ।
जी, नहीं, पिछले दो साल की पहले की अगर बात करें तो शिवसेना जिस तरीके से सिवनी ज़िले पे आपने लाया है और शिवसेना का परचम सिवनी पे लहरा रहे हैं, सिवनी ज़िले पे लहरा रहे हैं, तो जो दो साल की आपकी मेहनत है काम को लेके, विकास को लेके, और बहुत से काम सिवनी के जिस तरीके से बताया गया कि मठ मंदिर तालाब इधर शायद है, वहाँ भी आप लोगों के द्वारा काम किया गया था, तो कैसे देखते हैं इस चुनाव को, क्या लगता है?
जी, जी, जी। जो मेहनत हम लोगों ने किए हैं, चाहे वो मठ मंदिर गहरीकरण हो, चाहे वो कटंगी रोड चौड़ीकरण हो, इसके अलावा बहुत से ऐसे छोटे-छोटे मुद्दे थे जो हमने लड़े, और आज भी जो दूसरी पार्टियां काम नहीं करवा सकती वो शिवसेना अपनी वजनदारी से करवा लेती है। और जितनी हमने मेहनत निस्वार्थ भाव से सिवनी के लिए किए हैं, तो उसका परिणाम ये है कि आज हम किंग मेकर बन के बैठे हुए हैं, और हमें पूरा विश्वास है कि हम निकल जाएंगे।
देखिए, किंग मेकर इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सर्वे के मुताबिक दोनों के बीच में सबसे बड़े आप बैठे हैं और दोनों की तिगड़ी बिगाड़ने के लिए भी आप हैं, और अगर उसी बीच आपका चौका लग जाता है, छक्का लग जाता है, तो क्या सिवनी विधानसभा के क्षेत्र की जनता के लिए करेंगे आप?
जी, बिल्कुल, जो पहले से अभी दो साल से ये मेरी सिवनी विधानसभा की जो जनता है, और सिवनी विधानसभा के लिए कि नहीं, जो सिवनी ज़िला मुझे देख रहा है कि जो मेहनत मैंने लोगों के लिए किया हूँ, और मेहनत अकेले नहीं, निस्वार्थ भाव से मेहनत जिसको बोल सकते हैं आप, आप लोग भी यहाँ सर्वे में आपने जो पाया है और जो निस्वार्थ भाव उमेश जैन ने किया है, आज की डेट में मुझ पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। ये लोग जानते हैं कि मैंने आज तक तंबाकू भी नहीं खाया, और जो मेहनत मैं कर रहा हूँ वो मुझे सफलता ज़रूर दिलाएगी।
अच्छा, दूसरा सवाल, किन मुद्दों को लेके उमेश जैन मैदान पे हैं और सिवनी की जनता उमेश जैन को क्यों चुने?
मेन मुद्दा हमारा विकास का है। आप मेरा घोषणा पत्र देखिएगा, उसमें मेन विकास का है। क्या है, लोग बहुत बड़े बड़े वादे करते हैं लेकिन जो पूरा नहीं कर पाए आज तक। जो हमारे मुद्दे लिखे हैं उसमें बहुत छोटे छोटे मुद्दे हैं जो आज तक पूरे नहीं हुए सिवनी की जनता को लेके। तकलीफ़ें बहुत हैं लोगों की, और जो तकलीफ़ के लिए हम भिड़े हुए हैं लड़ने के लिए। इसके अलावा हिंदुत्व का मुद्दा तो है ही एक, जिसको लेके हम चल रहे हैं। जैसा कि आदरणीय बाला साहब ठाकरे हिंदू हृदय सम्राट कहलाए जाते हैं, और उन्हीं के पद चिन्हों में हमको चलना है। और इसके अलावा जितने मुद्दे हैं आप पढ़िएगा, उसमें टोटल विकास के हैं। यहाँ पे रोज़गार की समस्या है। अच्छा, आज की डेट में सब में ज़्यादा रोज़गार आपके महाराष्ट्र में है। जैसा आप नागपुर ले लीजिए, बॉम्बे ले लीजिए। अगर मैं जीतता हूँ तो अपने बड़े अधिकारियों से बोल के, आदरणीय हमारे पक्ष प्रमुख उद्धव साहब ठाकरे से बोल के यहाँ पे फैक्ट्रियाँ लगवा सकते हैं। और ये बात आप भी जानते हैं कि शिवसेना ये चीज़ कर सकती है। इसके अलावा भी छोटी छोटी चीज़ें बहुत सी हैं जो पूरे मुद्दे हैं। अच्छा, जनता जो चाह रही है वो हमें करना है, और उनके लिए लड़ने के लिए हम हमेशा तैयार हैं।
पिछले दो सालों में से जब से आपने कमान संभाला है शिवसेना की, तो सिवनी ज़िले के कुछ ऐसे कार्य बताइए, आप कुछ ऐसे काम बताइए जो आपके जो हमारे दर्शक और आप मत, आपके मतदाताओं तक पहुँचे।
सब में पहला मेरा जो स्टार्टिंग हुआ था वो हमने मठ तालाब किए थे। मठ तालाब कलेक्टर साहब से मेरे बहुत क्लोज संबंध थे, जो संबंध को के थ्रू मैंने पूरा काम करवाया। और आज जो हमारे पूरे ज़िले की आस्था का विषय है, और आप देख सकते हैं कि वो बहुत सुंदर हो गया है, जिसको लोग आज देखने जाते हैं। और बहुत अच्छा सूख जाता था और पानी नहीं रहता था, लेकिन अब अब इतना पानी है कि उसकी तरी नहीं दिखी। पिछले साल वर्ष कम पानी था, उसके बाद भी भरा हुआ था, इस बार पिछले वर्ष से ज़्यादा पानी है। एक ये काम हो जाता है अपना। फिर कटंगी रोड चौड़ीकरण के लिए दो जुलूस निकाले गए, जिसमें मैं साथ में था। विज्ञप्ति मेरे लेटर पैड में गई थी, जिसके लिए अपन ने लड़ाई की है, तो आज वो चौड़ीकरण हुआ। इसके अलावा जैसे छोटे मोटे में फिर तो गिनती नहीं है, जैसे स्ट्रीट लाइट बंद थी उसका लिख के दिया अपन ने, वो हुआ। इस टाइप से जहाँ भी जो भी समस्या आती है, कोई गरीब लोग हैं जिनके भाई राशन कार्ड नहीं बन पाए, वो भी मैंने बनवाया।
हॉस्पिटल में कोई व्यक्ति परेशान होता है तो मेरा फ़ोन आता है, फ़ोन कोई भी लगा ले, हम लोग समाज सेवी लोग हैं, हमें फ़ोन उठाना है, चाहे वो रात हो चाहे दिन हो।
जी।
हमारे दो तीन डॉक्टर साहब हैं जिनसे अपन ने रिक्वेस्ट करके रखें कि भैया कोई भी आता है और हमको हमारा फ़ोन जाता है तो बाकायदा हम उसकी हेल्प करते हैं, चाहे वो परिचित का हो चाहे ना हो। ऐसा नहीं है कि आपको परिचित ही का करना है, आप समाज सेवी हैं तो आपको हर किसी का करना है।
जी।
बाकायदा हम डॉक्टर साहब से बोलते हैं, वो जितनी अच्छे से अच्छी सुविधा हो जाती है वो बड़े अस्पताल में भी बाकायदा देते हैं। तो ये चालू है हमारा काम।
उमेश जैन के नेतृत्व में पूरे सिवनी ज़िले में शिवसेना के कार्यकर्ता कितने हैं?
शिवसेना के कार्यकर्ता बताना तो बहुत कठिन है भाई साहब, क्योंकि हज़ारों की संख्या है आज की डेट में, और जब हज़ारों हैं तब जाके हम इस पोजीशन में आए हैं। जैसे अपनी जो सदस्यता भी रहती है, सदस्यता लिखित में कम से कम आठ से दस हज़ार है, और उसके अलावा कई बार ऐसा होता है कि जो सदस्य बन चुके हैं लेकिन इत्तेफाक वो हो पाता है कि रसीद नहीं कट पाई उनकी, लेकिन वो कार्यकर्ता तो हैं, तो इस हिसाब से तो हज़ारों की संख्या बैठती है हमारी।
आगे चल के अगर ज़िले की बात किया जाए तो सांसदीय चुनाव भी अभी आने वाले हैं 2019 में, तो विधायक का तो आप लड़ ही रहे हैं, इसके बाद भी क्या उमेश जैन सांसद चुनाव में भी कदम रखेंगे?
सांसद चुनाव मैं ज़रूर लड़वाऊंगा। मैं अगर विधायक बन गया तो सांसद नहीं लड़ने का, और विधायक नहीं बना तो फिर सांसद भी लड़ूंगा।
नहीं, ऐसा नहीं है सर, योगी जी भी सांसद थे और मुख्यमंत्री बने।
वो योगी जी थे भाई, हमें विकास करना है। अगर मैं यहाँ संभाल लेता हूँ अपनी, यहाँ कमान संभालने के बाद किसी और को मौका भी देना चाहिए। जो मेरे मित्र हैं, जो मेरी पूरी टीम है, जो मेरे साथ काम कर रही है, तो उन्हें भी तो मौका मिलना चाहिए। जो अच्छे लोग हैं, मैं यहाँ अगर विधायक हूँ तो कोई सांसद मेरे ही साथ वाला बनेगा, जो विकास कर सके, जिसकी सोच अच्छी हो। मेन खेल सब सोच का होता है।
देखिए, सांसद की हम बात कर रहे हैं, सांसदीय क्षेत्र आपके सिवनी ज़िले से छीन लिया गया है, हटा दिया गया है, उस पर क्या टिप्पणी है?
जी। एक्चुअल छीन लिया गया है, ये सही कहे आपने, क्योंकि यहाँ के नेताओं में दम ही नहीं था। ये बात हकीकत है, आप चाहे तो पूरी सिवनी की जनता से पूछ सकते हैं। जब मुझे जो ज्ञात है, जब हटाया गया था तो सभी लोग बालाघाट के लोग इकट्ठे होके गए थे कि भाई जब हटने की बारी आई थी तो वो इकट्ठे हो गए थे, चाहे कोई सी पार्टी को। लेकिन हमारे यहाँ की पार्टी वाले भी एक नहीं है, वो अपनी अपनी गाड़ियों में गए, कुछ नहीं गए, कोई का विवाद ही चलता रहता है। तो उनमें इतना दम भी तो होना था कि वो हटने नहीं देते। भाई हमारे में दम होगा तो हम लाके दिखाएंगे आपको। और शिवसेना, आप भी जैसा जानते हैं कि शिवसेना ये चीज़ कर सकती है।
चार विधानसभा क्षेत्र में से सिर्फ सिवनी ही क्यों?
सिवनी इसलिए है कि भाई मैं प्रॉपर लड़ रहा था, चारों विधानसभा लड़वाने का फाइनल था हमारा, लेकिन इत्तेफाक की हमको वैसा आदमी चाहिए जो लड़ सके, अच्छा जिसकी सोच अच्छी हो। हम राजनीति नहीं कर रहे हैं, सिर्फ राजनीति अकेले करना हमारा उद्देश्य नहीं है। आप हमारा घोषणा पत्र देखिएगा, जो हमारे उद्देश्य हैं, जो विकास कर सकता है, जो हिंदुत्व के झंडे को लेकर चल सकता है, हमको वो आदमी चाहिए।
आपके केवलारी क्षेत्र की बात कर लीजिए तो तीन लोग आए थे। आप यहाँ से अगर खबर पता चलेगी कि लोग बी फॉर्म के लिए भी आए थे, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगा कि इसको लड़वाना चाहिए, क्योंकि मुझे अपनी पार्टी का सिंबल लेके चलना है, जीवन भर मुझे शिवसेना का साथ देना है, तो मुझे वो रेपुटेशन भी देखना है कि अच्छे से अच्छा आदमी चुनूँ। हाँ, हो गया इस बार, लेकिन अगले बार मैं चारों विधानसभा लड़वाऊंगा, ये वादा रहा।
यानी किंग मेकर अगर बनना है तो ज़िले की धरती पे बैठ के सिवनी की धरती से ही किंग मेकिंग बने।
जी बिल्कुल, मैं सिवनी नहीं छोड़ सकता। और दूसरी शिवसेना एक बार पकड़ लिया हूँ तो दोबारा कभी कोई पार्टी ज्वाइन नहीं करूँगा और हमेशा शिवसेना का ही रहूँगा।
शिवसेना का दामन अगर पकड़ा हूँ तो हमेशा शिवसेना का दामन ही पकड़ा रहूँगा और शिवसेना के झंडे को ऊपर लहरा के रहूँगा। ये कहना है उमेश जैन, सिवनी विधानसभा शिवसेना प्रत्याशी। कैमरामैन साजिद खान के साथ I N twenty four news, Saleem Rehman, Siwani.